Hi Everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने one of the most beautiful mathematics का लेक्चर वीडियो मैं लेकर आ चुका हूं दोस्तों। और आज के दिन अगेन हमारे जो प्यारे ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के जो स्टूडेंट्स हैं इनके लिए मैथ्स जो कि मैं पढ़ाता हूं, तो मैथ्स वन का पहला ही चैप्टर हमारा Mathematical Logic बेहतरीन और खूबसूरत टॉपिक है। तो आज हम लगातार इस चैप्टर का लेक्चर नंबर 13 हम लेकर आए हैं। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे लेक्चर नंबर 13 हम आज आपको पढ़ाने वाले हैं और आज ऑलरेडी लेक्चर नंबर 13 में हम पढ़ाने वाले हैं आपको एक्सरसाइज नंबर 1.4। तो आज एक्सरसाइज 1.4 की शुरुआत करेंगे और खत्म भी करेंगे, यानी आज के ही लेक्चर में पूरा एक्सरसाइज सॉल्व करवाएंगे। और आप जानते होंगे तो ये चैप्टर में 1.5 एक्सरसाइज भी है, यानी कि और 2 से 3 लेक्चर्स लगेंगे और ये पूरा चैप्टर आपका समझ में और क्लियर तरीके से हम पढ़ा देंगे। तो आपको कोई चिंता करने की जरूरत नहीं है। बस आपसे एक ही रिक्वेस्ट मैं करना चाहता हूं दोस्तों कि हम यहाँ पे आपके लिए कंटिन्यूअसली मेहनत कर रहे हैं, आपके लिए कंटिन्यूस वीडियोस बना रहे हैं। आप देख सकते हो आ, मेरी जो हालत है अभी बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी आप देख सकते हो कि चेहरा डल है। क्यों? क्योंकि यार already I am suffering from like I am not well from past few week, ठीक है ना। आप बोल सकते हो कि लगभग 10-15 दिन से मैं ठीक नहीं हूँ और आज के दिन मेरा एनर्जी लेवल बहुत कम है। फिर भी I am making this video क्योंकि मेरा आपसे कमिटमेंट था कि हम आपको हर दिन आपको एक वीडियो देंगे ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के लिए, अलग अलग सब्जेक्ट्स के लिए। तो आपको फिजिक्स पांडे सर दे रहे हैं, हम यहाँ पे मैथ्स पढ़ा रहे हैं और बायोलॉजी और केमिस्ट्री आपको बहुत जल्दी हमारे चैनल पे देखने मिल जाएगा, ठीक है। बस आपसे एक ही रिक्वेस्ट करता हूँ कि आपको कुछ भी अगर डाउट है दोस्तों, आपको कुछ भी अगर मुझसे बातें करना है, पूछना है, तो सबसे पहले तो आप मुझे यहाँ, यहाँ पे मुझे फॉलो कर लो Instagram पे, फॉलो ऑन इंस्टा, ये मेरा आईडी है। अगर मैं आपको बता दूं at the rate Rahul Jais 23 ये मेरा आईडी है। वैसे लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया है, वहां पे आप मुझे फॉलो कर सकते हो। आपको जो भी सवाल है, जो भी मुझसे सजेशन देना चाहते हो, पूछना चाहते हो, आप मुझे मेंशन कर सकते हो, डीएम कर सकते हो, आपकी जो मर्जी है, लेकिन फॉलो जरूर से कर लेना। और दूसरा, जितना भी हमसे हो सकेगा हम आपके लिए पढ़ाएंगे, बिल्कुल चिंता करने की जरूरत नहीं है। हमारा जो कमिटमेंट है यार आपके लिए वो एकदम डेडिकेशन के साथ है, चाहे तबीयत खराब क्यों ना हो दोस्तों, हम आपके लिए पढ़ाएंगे, मतलब पढ़ा के ही रहेंगे, आपको कोई घबराने की जरूरत नहीं है। और एक और फन फैक्ट बताना चाहूँगा कि ये जो वीडियो है ये दोबारा शूट कर रहा हूँ क्योंकि ऑलरेडी एक बार जब मैंने वीडियो शूट किया तो माइक ऑन करना भूल गया, रिकॉर्डिंग हुआ वीडियो का लेकिन उसमें आवाज़ नहीं थी। तो I am फिर से ये वीडियो को मैं फिर से उसी तरीके से रिकॉर्ड कर रहा हूँ, लेकिन आप लोग को वीडियो ये मिल रहा होगा वन टाइम में, तो टेंशन बिल्कुल लेने की जरूरत नहीं है। हम आपको मेहनत करते रहेंगे और आपको पढ़ाते रहेंगे। तो सबसे पहले आ जाते हैं टॉपिक पे आज। चलो क्या टॉपिक है आज हमारा, जो कि आप देख पा रहे हो, write the negation of the following. Question number one, total तीन क्वेश्चन है और तीनों के लगभग बहुत सारे एग्जांपल्स है, तो लगभग seventy to eighty percent examples हम आपको सॉल्व करा देंगे, आपको चिंता करने की जरूरत नहीं। तो सबसे पहले आप देखोगे negation of Q conditional P. तो आपको याद होगा कि जब भी ऐसा क्वेश्चन आता है तो हमको सबसे पहले क्या करना होता है, निगेशन करना होता है, ये पूरे को लिख देना पड़ता है ब्रैकेट बना के। तो यहाँ पे negation of Q conditional P दिया हुआ है, इस चीज पूरे का हमको क्या करना है, निगेशन करना है। निगेशन का मतलब क्या होता है, उल्टा करना। लेकिन आप एक चीज समझो, ये निगेशन करने के पहले आपको एक चीज पता होगा, ये निगेशन करने के पहले ये निगेशन ऑफ क्यू कंडीशनल जो पी लिखा है ना, ये कंडीशनल जब भी आता है तो इसको हम लोग कन्वर्ट कर सकते हैं और में, क्योंकि हमारा एक कंडीशन है, हमारा जो बहुत सारे फॉर्मूले जो है, हमारे बहुत सारे लॉ जो है आपको अगर याद होंगे, हमारे आ, ये प्रीवियस लेक्चर में हमने ये पूरा टेबल एक्सप्लेन किया था और जितने भी टाइप के लॉज होते हैं ये सभी चीज बताया था। तो आपको वो कंडीशन दिमाग में रखने।
तो जैसे मैंने आपको बोला कि जब भी कंडीशनल आता है, कंडीशनल मतलब पी कंडीशनल क्यू, तो ये कौन सा लॉ है, कंडीशनल लॉ है। उसके अकॉर्डिंगली जो पहला होता है उसका निगेशन बनता है और ये कंडीशनल की जगह पे और आ जाता है और सेकंड वाला वैसे का वैसे होता है, यानी निगेशन ऑफ पी और क्यू बन जाएगा। यानी कि इसके जगह पे मैं क्या लिख सकता हूं, ये निगेशन ऑफ क्यू है तो इसका भी निगेशन, तो negation of negation Q, Q क्या हो जाएगा, क्यू हो जाएगा। इसके जगह पे और लिखूंगा और सेकंड वाला एज इट इज रहता है। अब इस चीज का निगेशन कर दो टोटल, तो ये बन जाएगा आपका आंसर क्या आ जाएगा, देखो यहाँ पे, तो ये बन जाएगा निगेशन ऑफ क्यू, ये और का बन जाएगा एंड, क्योंकि ये और निगेशन की वजह से एंड बन जाएगा और ये निगेशन ऑफ पी आ जाएगा। तो this is your final answer, यानी negation of and negation of Q. तो with in five to ten seconds ये इतने इजी क्वेश्चंस होते हैं कि पांच से दस सेकंड में आप इसको बिंदास सॉल्व कर सकते हो और आप अपना आंसर निकाल सकते हो। और एक क्वेश्चन डेफिनेटली पूछता है write the negation of the following, तो आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है, बहुत सारी चीजें आपको मिल जाएगी। ठीक है, समझ में आ गया। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलो ये तो हमारा टेबल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है P and negation of Q। तो सबसे पहले इसको कैसे सॉल्व करूंगा, ये पूरे का निगेशन करूंगा, तो P and negation of Q, ठीक है, ये हो गया। अब मुझे क्या करना है, इस चीज का निगेशन करना है, तो निगेशन ऑफ P क्या बन जाएगा, negation of P, negation of and क्या बन जाएगा, और negation of negation of Q क्या बन जाएगा, Q बन जाएगा। तो निगेशन ऑफ P और Q, this is the final answer. दो सेकंड, मात्र दो सेकंड लगे दोस्तों और इसका आंसर हमने निकाल दिया। तो सोचो एग्जाम में अगर ऐसे क्वेश्चंस आएंगे तो कितना आसानी से आप लोग कर पाओगे। ठीक है, थर्ड क्वेश्चन देखो, यहाँ पे देखो तीन चीज दिया है, पी क्यू आर तीनों दिया है, तो कोई फर्क नहीं पड़ता, बस हमारा जो स्टेप है क्या करना है, निगेशन करना है, पूरे का निगेशन करना है। तो P V negation of Q, ये ब्रैकेट में लिखो, ये एंड है और ये आर है, ये पूरे का निगेशन करना है। नेक्स्ट स्टेप क्या हो जाएगा, अब ये देखो ये एक है ये एक है, मतलब अलग अलग चीज है तो अलग अलग निगेशन दे दो। इस ये इस ब्रैकेट को ये निगेशन दे देता हूं, तो negation of P V negation of Q ये हो गया। अब ये निगेशन की वजह से ये एंड और बन जाएगा और ये निगेशन की वजह से आर क्या बन जाएगा, निगेशन ऑफ आर बन जाएगा। अब इसको भी सॉल्व कर लो, निगेशन ऑफ पी हो जाएगा ये, ये निगेशन ऑफ और एंड बन जाएगा और ये negation of negation Q Q बन जाएगा, और ये और पहले से ही है, ये निगेशन ऑफ आर पहले से ही है, तो इसको ब्रैकेट बना दो, this is your final answer, यानी negation of P and Q और negation of R, this is the negation of the particular question जो हमें पूछा गया था। कितना सिंपल था, आराम से हमने बता दिया। क्लियर है, समझ में आ गया। अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ और देखते हैं और कौन से क्वेश्चंस पूछे हैं। तो क्वेश्चन नंबर फोर कंप्लीट हो गया। अब जाते हैं पांचवा एग्जांपल, क्वेश्चन नंबर वन का पांचवा एग्जांपल क्या बोल रहा है, पी कंडीशनल। तो सबसे पहले इस पूरे का निगेशन करना है, यानी कि P conditional P V negation of Q, इस पूरे का हम लोग को क्या करना है, निगेशन करना है। तो बारी बारी से करो, लेकिन इस चीज को समझो, ये पी है निगेशन है और ये समथिंग है, यानी कि पी कंडीशनल समथिंग आता है तो हम कैसा लिखते हैं, ये निगेशन तो बाहर वैसे का वैसे ही रहेगा, ये इसका होता है पहला, ये निगेशन ऑफ पी बन जाता है, इसके जगह पे और आ जाता है और ये पूरा एज इट इज वैसे का वैसे ही रहता है। ये कैसे आता है, रीजन क्या लिखोगे, हमारा रीजन क्या है, कंडीशनल लॉ, कंडीशनल लॉ के हिसाब से ही आया ना, कंडीशनल लॉ लिख सकते हो, चाहिए अगर आपको लिखना है ना तो आप बता सकते हो। ये क्यों आया, Because of conditional law, ऐसा आप बता सकते हो। क्लियर है, कोई दिक्कत आपको नहीं होगी। अब नेक्स्ट स्टेप, यहाँ पे आप देखो ये negation of negation of P क्या बन जाएगा, पी बन जाएगा। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? बहुत सिंपल है, देखो ये पी बन जाएगा, ये निगेशन की वजह से ये और जो है ये एंड बन जाएगा, करेक्ट है। और ये निगेशन की वजह से ये पी क्या बन जाएगा ब्रैकेट के अंदर, निगेशन ऑफ पी बन जाएगा। ये निगेशन की वजह से एंड बन जाएगा, ये ये निगेशन की वजह से निगेशन ऑफ क्यू क्या बन जाएगा, पॉजिटिव क्यू बन जाएगा। And this is your final answer. तो P and negation of P and Q, this is the right answer, exact correct answer जो आपको यहाँ पे दिखाई दे दिया होगा। हमने बहुत अच्छे तरीके से इसको सॉल्व करवा दिया। क्लियर है दोस्तों? तो देखो यार, हम मेहनत तो कर रहे हैं आपके लिए, क्योंकि जो कमिटमेंट है ट्वेल्थ स्टैंडर्ड हमने स्टार्ट तो कर दिया। पिछले साल तक हमारे चैनल पे ट्वेल्थ नहीं था, हमने इलेवंथ स्टैंडर्ड तक ही पढ़ाया था, लेकिन जो बच्चा इलेवंथ से ट्वेल्थ में आया उसके लिए हमने पूरा डेडिकेशन के साथ चालू किया है। अब एक चीज है कि यार मतलब डेडिकेशन की कमी नहीं है, मेहनत की कमी नहीं है, नॉलेज की भी कमी नहीं है, बस आप लोग की सपोर्ट की जरूरत है। तो आप हमारे वीडियोस जब देख रहे हो, ठीक है ना, तो बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स होंगे जिनको हमारा पढ़ाने का तरीका अच्छा लग रहा होगा, तो प्लीज वीडियो को लाइक करते जाना, क्योंकि आप जब लाइक करोगे तो ऑटोमेटिकली हमें मोटिवेशन मिलेगा कि यार हमारे बच्चे हमको पसंद कर रहे हैं, तो हम और मेहनत को बढ़ाएंगे। टेंशन मत लेना। तो लाइक करते जाओ और अपने दोस्तों के साथ शेयर करो यार, बताओ उनको कि हमारे JR Tutorials पे ट्वेल्थ के वीडियोस भी आ रहे हैं साइंस डिपार्टमेंट के, तो प्लीज शेयर करो यार, तभी तो लोगों को पता चलेगा ना। तो प्लीज शेयर टू एवरीवन, ठीक है। चलो आ जाते हैं फिर से टॉपिक पे। अब यहाँ पे देखो इस पूरे का निगेशन करना है, यानी निगेशन ऑफ ये पूरा bracket, that is negation of P and Q, फिर ये वी है यहाँ पे, फिर ये P V negation of Q, ये पूरे का क्या करना है, निगेशन करना है। अब हम क्या करेंगे, ये निगेशन को बारी बारी से सेपरेट कर देंगे। तो सबसे पहले इस चीज को निगेशन करना है, तो ये हमारा निगेशन, इस चीज को निगेशन करना है ना, करेक्ट है। तो ये बन जाएगा negation of P and Q, इस चीज को हमने सेपरेट कर दिया, ये बाहर वाले निगेशन की वजह से ये और क्या बन जाएगा, एंड बन जाएगा, और यही बाहर वाले निगेशन की वजह से ये पूरा ब्रैकेट भी निगेशन में आ जाएगा, जो कि है P V negation of Q. हमने क्या कर दिया, बस सेपरेट कर दिया और कुछ नहीं किया, करेक्ट है। इतना आपको समझ में आ गया। अब नेक्स्ट स्टेप आप देखो, यहाँ पे अंदर पहले सॉल्व करेंगे ब्रैकेट के अंदर, तो यहाँ पे निगेशन बाहर वाला ऐसे ही छोड़ देंगे और अंदर वाला क्या है, निगेशन ऑफ पी बन जाएगा ये, फिर ये एंड का बन जाएगा और, और ये निगेशन ऑफ क्यू बन जाएगा, करेक्ट है। ये आ गया, ये एंड वैसे का वैसे, ये निगेशन ऑफ पी बन जाएगा, फिर और, और का एंड बन जाएगा, और ये negation of negation Q, Q बन जाएगा। इसको ब्रैकेट में बना दो। अब यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप है, इसके अंदर पूरा नेगेशन डाल दो, तो negation of negation of P P, ये वी का बन जाएगा एंड, और ये निगेशन ऑफ क्यू बन जाएगा क्यू, तो पी एंड क्यू, ये बीच में एंड लिखा हुआ है पहले से ही, और इसको हम लोग कुछ नहीं कर सकते, तो negation of P and Q ये वैसे का वैसे ही रहेगा, एंड ये हमारा क्या आ गया, फाइनल आंसर आ गया। तो आप देख सकते हो भले तीन से चार स्टेप लग गए, भले दस से बीस सेकंड लग जाएंगे, लेकिन आंसर कितना इजीली आ जाता है ये हम लोग यहाँ पे बताने की कोशिश कर सकते हैं। क्लियर है, समझ में आ गया? तो उम्मीद करता हूं क्वेश्चन नंबर वन जो है हमारा, write the negations of the following, इसमें आपको कभी भी कोई तकलीफ नहीं हुई होगी। तो ये रहा हमारा पहला क्वेश्चन, समझ में आ गया। आगे बढ़ जाए, अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चलो क्वेश्चन नंबर टू क्या है, आप देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू हमारा जो कि ये रीराइट यूजिंग if then, ये तो बहुत सिंपल होता है। If then का यूज करना है और रीराइट करना है, मतलब क्या होता है कि जो भी स्टेटमेंट दिया है, एक को पी मान लो, एक को क्यू मान लो, फिर कंडीशन अप्लाई करो और उसके हिसाब से स्टेटमेंट बना के लिख दो। बहुत सिंपल है, ये ऑलरेडी हमने एग्जांपल सॉल्व करवाए थे बहुत सारे। तो if a man is a जज, तो मैं क्या लिखूंगा, पी को मान लेता हूं कि a man is a जज। पी को मैंने मान लिया कि मैन is a जज।
और क्यू को मान लेता हूं कि he is honest, he is honest, ये मैंने मान लिया, ठीक है। अब इतना समझा आपको। अब मेरा कंडीशन क्या है, if a man is a जज then he is a honest, मतलब मेरा कंडीशन क्या बनेगा, पी कंडीशनल क्यू बनेगा। और पी कंडीशनल क्यू को हम लोग कैसे लिखते हैं, according to the conditional law ये पी बन जाता है निगेशन ऑफ पी, ये कंडीशन बन जाता है और, और सेकंड वाला यानी क्यू का क्यू ऐसे ही रहता है, यानी निगेशन ऑफ पी और क्यू। तो इसी चीज को स्टेटमेंट में बनाओ। स्टेटमेंट पी क्या कहता है, पी कहता है कि ए मैन इज ए जज, लेकिन ये निगेशन ऑफ पी है तो निगेशन मतलब नॉट लगाना पड़ेगा, तो a man is not a जज हो जाएगा, तो ये हो जाएगा a man is not a जज। ये हमारा आ गया निगेशन ऑफ पी, ये निगेशन ऑफ पी आ गया। फिर उसके बाद क्या है, और, तो और के लिए लिखेंगे और, करेक्ट है, और के लिए और लिखा, और क्यू, क्यू क्या है, इज ऑनेस्ट, तो लिख दो यहाँ पे ही इज ऑनेस्ट। ये आ गया हमारा क्वेश्चन का आंसर। कितना आराम से आ गया। तो यही चीज हमें लिखना होता है, स्टेटमेंट बना के पहले कंडीशन समझो, कंडीशन बनाओ और उसके हिसाब से स्टेटमेंट बना के लिख दो। यही होता है if then का। और एक क्वेश्चन डेफिनेटली मैंने देखा एग्जाम में आता है, तो जरूर से आप सॉल्व कर पाओगे, कोई परेशानी आपको नहीं होगी। क्लियर है, समझ में आ रहा है तो जरूर से कमेंट करना यार, सर हमें समझ में आ रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है, तो प्लीज कॉमेंट करते रहो यार, लाइक करते रहो, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर जाते हैं, जो कि है if two is a rational number. तो इसको पी मान लो, पी को मान लेता हूं कि two is a rational number, P को मैंने मान लिया कि two is a rational number है, और क्यू को मान लेता हूं कि root two is a irrational number. क्या है, root two is irrational number, ये मैंने मान लिया। अब कंडीशन क्या बोलेगा, if then वाला है, मतलब पी कंडीशनल क्यू बनेगा, और इस चीज को हम लोग कैसे लिख सकते हैं, निगेशन ऑफ पी और क्यू लिख सकते हैं, यही होता है ना हमारा। तो निगेशन ऑफ पी स्टेटमेंट कैसे बनाओगे, निगेशन ऑफ पी, पी क्या है, टू is a rational number, तो निगेशन क्या बनेगा उसका, two is not a rational number. तो हम लिखेंगे, क्या लिखेंगे, टू, हम लिखेंगे two is not a rational number, ये लिख दिया, जो कि आ गया निगेशन ऑफ पी। ये वी है मतलब और, उसके बाद क्यू लिखेंगे, तो क्यू क्या है, root two is a irrational number, यानी root two is irrational number. ये आ गया हमारा आंसर और this is the final answer. खत्म। कितना सिंपल है, है कि नहीं? आगे बढ़े, देखो बहुत इजी होता है ऐसे क्वेश्चंस को करना, एक, एक ना एक आएगा, आप आराम से कर पाओगे। क्वेश्चन नंबर थ्री करोगे कि होमवर्क दे दूं? चलो मैं करवा देता हूं, चलो तीसरा भी करवा देता हूं, चलो तीसरा भी आपके लिए करवा देता हूं। क्या है, if f of two is equal to zero, तो एफ ऑफ टू मतलब पी मान लेता हूं, तो p is equal to f of two is equal to zero मान लिया। पी को मैंने f of two is equal to zero मान लिया, और क्यू को मान लेता हूं दूसरा वाला क्या है, f x is divisible by f of x is divisible by x minus two, ये मैंने मान लिया। अब कंडीशन क्या है, इफ और देन है, यानी पी कंडीशनल क्यू आ गया, इसका मतलब यही होता है निगेशन ऑफ पी और क्यू होता है, तो निगेशन ऑफ पी क्या बनेगा, f of two is equal to zero है, तो निगेशन क्या बनेगा, एफ ऑफ टू, हमारा स्टेटमेंट क्या बनेगा, f of two is equal to zero था, तो इसका निगेशन क्या हो जाएगा, f of two is not equal to zero, ये आ गया हमारा ये वाला। उसके बाद और लिखना है, और, और क्यू लिखना है, तो क्यू क्या है, f of x is divisible by x minus two. आ गया आंसर, खत्म। सिंपल है, क्लियर है दोस्तों। तो उम्मीद कर रहा हूं कि यार ये क्वेश्चंस बहुत सिंपल, बहुत मजेदार थे, तो आपको समझ में आ गया होगा। अब आगे बढ़ जाते हैं, जो कि देखते हैं हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री और इस एक्सरसाइज का आखिरी क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है, चलो देखते हैं फटाफट से। तो question number three is without using the truth table. देखो यार, इसके पहले हमने बहुत सारे एक्सरसाइजेस सॉल्व करवाए हैं आपको, उसमें कभी भी हमको ट्रूथ टेबल का यूज करने बोला था, लेकिन यहां पे बोल रहे हैं कि भाई ट्रूथ टेबल यूज नहीं करना है, ट्रूथ टेबल के बदले हम डायरेक्ट प्रूफ कर सकते हैं क्या। तो left hand side is equal to right hand side proof करके दिखाना है। तो पहला क्वेश्चन पी बाय कंडीशनल क्यू लिखा हुआ है और ये राइट हैंड साइड में लिखा हुआ है, तो हम सबसे पहले क्या लेंगे, लेफ्ट हैंड साइड लेंगे, जो कि है दोस्तों यहाँ पे पी बाय कंडीशनल क्यू। और अगर आपने हमारा जो कंडीशनल लॉ याद किया होगा बहुत सारा, तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि हमारा जो बाय कंडीशनल लॉ है वो क्या बोलता है कि जब भी पी बाय कंडीशनल क्यू दिया होता है तो एक बार पी कंडीशनल क्यू लिखते हैं, फिर एंड, और एक बार क्यू कंडीशनल पी लिखते हैं। तो ये लिखना पड़ेगा हम लोग को, तो हम यहाँ पे लिखेंगे, क्या लिखेंगे, क्या लिखेंगे दोस्तों, देखो ध्यान से, पी बाय कंडीशनल क्यू है तो इसको हम लोग कैसे लिखेंगे, एक बार लिखेंगे पी कंडीशनल क्यू, फिर लिखेंगे एंड, और एक बार लिखेंगे क्यू कंडीशनल पी। और ये क्यू लिखा हमने बिकॉज कौन सा लॉ है, biconditional law, biconditional, conditional, conditional का स्पेलिंग क्या होता है, D I T I O N L, biconditional law. समझ में आ गया, समझ में आ गया। यहां पे एक लाइन खींच देता हूं ताकि देखो यार हमें यहां पे ना अगला जो पार्ट है ना वहां पे बहुत सारा काम आएगा। यहाँ पे नहीं, थोड़ा और लंबा खींचता हूं, चलो आगे जो आएगा लिख देंगे। अब यहाँ पे देखो ये बाय कंडीशनल लॉ की वजह से ये आ गया। नेक्स्ट स्टेप आप क्या करोगे, हमको एक चीज पता है दोस्तों, अगर आप बिल्कुल फोकस कर पा रहे होंगे, एक चीज पता है कि ये कंडीशनल है, ये भी कंडीशनल है। तो कंडीशनल का मतलब क्या होता है, पी कंडीशनल क्यू लिखा है तो हम लोग लिख सकते हैं यहाँ पे पहला वाला क्या बन जाता है दोस्तों, निगेशन बन जाता है। तो यहाँ पे निगेशन ऑफ पी बन जाएगा, ये और बन जाएगा और ये क्यू बन जाएगा। तो निगेशन ऑफ पी और क्यू यहाँ पे एंड है, और ये बन जाएगा निगेशन ऑफ क्यू और पी बन जाएगा। और ये कौन सा लॉ है आपको पता होगा, ये कौन सा लॉ है, कंडीशनल लॉ है, इसको हम लोग बोलेंगे कंडीशनल लॉ। ऊपर वाला बाय कंडीशनल था, ये कंडीशनल लॉ है। समझ में आ गया ये चीज? ओके, नेक्स्ट स्टेप ध्यान दो क्या आएगा। यहां पे आप देखोगे तो negation of P V Q लिखा हुआ है एंड है negation of Q V P लिखा हुआ है। तो हम क्यों ना एक दूसरे को इंटर चेंज कर दे। इंटरचेंज मतलब क्या होता है, एक दूसरे के साथ मल्टीप्लाई कर दे। जैसे हम डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ के हिसाब से, तो हमारा दिमाग क्या बोलता है कि मैं ऐसा लिख सकता हूं क्या, निगेशन ऑफ पी एंड ये पूरा ब्रैकेट, यानी ऐसा मैं लिख सकता हूं क्या, निगेशन ऑफ पी एंड ये पूरा ब्रैकेट जो कि है negation of Q V P लिख दिया। यानी इसको ये पूरे के साथ हमने एंड किया। अब बीच में क्या है वी, तो बीच में आ जाएगा वी। अब क्यू को ये पूरे के साथ कर दो, यानी कि Q and negation of Q V P. और ये कौन सा लॉ है दोस्तों, ये सब जानते होंगे, ये लॉ को हम लोग बोलते हैं डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ। इसको क्या कहते हैं, डिस्ट्रीब्यूटिव।
लॉ कहते हैं। क्या कहते हैं? डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ। कहां से आया? लिखना पड़ेगा, नहीं लिखोगे रीजन तो हो सकता है आधा मार्क्स काट ले वो लोग, तो ऐसा बिल्कुल गलती मत करना। आधा आधा मार्क्स, एक एक मार्क्स ही इंपॉर्टेंट होता है आपको। टॉप और फर्स्ट टॉपर सेकंड टॉपर में एक आधा एक मार्क्स का ही फर्क होता है कभी कभी, तो वो ना जाए आप लोग का। तो ये हो गया डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ। नेक्स्ट स्टेप अगर आप ध्यान दोगे, नेक्स्ट स्टेप में आपको एक और चीज समझ में आएगा। क्या समझ में आएगा कि क्यों ना मैं ये negation of P and Q को एक साथ लिख दूं, ठीक है, negation of P and Q, तो negation of P and negation of Q को मैंने साथ में लिख दिया, ठीक है। फिर ये वी है बीच में, और फिर यही negation of P and P लिख दूं साथ में, negation of P and P लिख दूं। समझ में मैंने क्या किया? ब्रैकेट ओपन किया और कुछ नहीं किया, तो इसको इसके साथ मल्टीप्लाई किया, फिर इसी को इसके साथ मल्टीप्लाई किया, इसको ब्रैकेट बना लो आप चाहिए तो अच्छे से। समझ में आ गया? इसकी बारी खत्म। अब ये है वी, इसको चाहिए तो एक बड़ा ब्रैकेट बना लो आप पूरा। अब इसकी बारी खत्म, अब इसकी बारी है, वी लिखा है यहाँ पे, वी हो गया। अब यहाँ पे ये क्यू है, तो क्यू एंड ये इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा तो बन जाएगा क्यू एंड ये निगेशन ऑफ क्यू, तो यहाँ पे आ गया Q and negation of Q, फिर बीच में आ जाएगा वी, ठीक है, समझ में आ रहा है, ये वी है ना, तो बीच में आ गया वी, और ये क्यू एंड पी हो जाएगा इसके साथ, क्यू एंड ये पी हो जाएगा इसके साथ, तो क्यू एंड पी। और ये क्यू आया दोस्तों, कौन बताएगा मुझे? ये भी आया हमारा कौन से लॉ के वजह से? डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ, क्योंकि हमने डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, तो ये भी आ जाएगा डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ के वजह से। यहां पे एक लाइन खींच दो अच्छी तरीके से, ठीक है, समझ में आ गया डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ। अब एक और स्टेप यहां पे आ सकता है, क्या आ सकता है देखो ध्यान से, ये चीज है, अगर आपको जो टेबल हमने पढ़ा था वो अगर याद होगा तो कभी भी अगर हमारा कोई भी एक P या फिर Q अगर सेम सेम है और एक पॉजिटिव और एक निगेटिव और बीच में एंड आ रहा है ना, तो उसका वैल्यू होता है फॉल्स। कैसे पता लगेगा? जाओ हमारे टेबल वाले कॉलम में, देखो यहां पे, देखो ये हमारा, देखो कहां गया, देखो ये कॉम्प्लीमेंट लॉ, कौन सा ये कॉम्प्लीमेंट लॉ क्या बोलता है कि जब भी P and और निगेशन ऑफ P जब साथ में होते हैं तो उसका वैल्यू क्या आता है, फॉल्स आता है, या फिर Q और Q, P, Q and negation of Q भी साथ में रहेंगे तो फॉल्स आएगा। मतलब हम लोग क्या लिख सकते हैं यहाँ पे, अगर आप ध्यान दो तो हम लोग क्या लिख सकते हैं यहाँ पे कि ये तो वैसी का वैसी लिखूंगा, इसको मैं कुछ कर नहीं सकता, तो इसको मैं एज इट इज लिखता हूं, जो कि है negation of P and negation of Q। इसको मैं एज इट इज लिखा, ये वी को भी एज इट इज लिखा, लेकिन ये पूरे के जगह पे मेरा आ जाएगा वैल्यू फॉल्स। समझ में आ गया? समझ में आया कि नहीं आया दोस्तों? तो उम्मीद कर रहा हूं आपको समझ में आ गया होगा। इसको मैं लगा देता हूं ब्रैकेट। अब ये वी है, यहां पे लिख दिया वी, ये Q and negation of Q ये भी सेम ऐसे ही है, तो इसकी जगह पे भी मैं लिख सकता हूं फॉल्स, और ये वी लिखा है यहाँ पे और इसके आगे Q and P लिखा हुआ है, तो इसको मैं एज इट इज लिखता हूं, ये इसको भी एक बड़ा ब्रैकेट बना देता हूं। और ये जो आया, ठीक है ना, ये जो आ रहा है ना हमारा, ये जो आया, ये कौन से लॉ की वजह से आया? अभी अभी हमने देखा कौन सा लॉ था दोस्तों, वो लॉ को हम लोग क्या बोलते हैं, कॉम्प्लीमेंट लॉ। को आप क्या बोलते हैं, कॉम्प्लीमेंट लॉ। हर लॉ आपको लिखना पड़ेगा, ये था हमारा कॉम्प्लीमेंट लॉ की वजह से ये आ गया। अब यहां तक समझ में आ गया आप लोगों को कि ये कॉम्प्लीमेंट लॉ की वजह से आया। नेक्स्ट स्टेप यहां पे करते हैं, नेक्स्ट स्टेप यहां पे करते हैं। अब यहां पे देखो, कोई भी चीज दिया हो और दिया हो और फॉल्स दिया हो, तो एक लॉ बोलता है हमारा जो कि था आइडेंटिटी लॉ, अगर आपको याद होगा। आइडेंटिटी लॉ किधर गया कि अगर देखो, अगर ध्यान से अगर आपको याद होगा ये चीज, ये हमने आपको पढ़ाने के टाइम बताया था। आइडेंटिटी लॉ में देखो कि अगर कोई भी एक वैल्यू है पी, उसके साथ और है और फॉल्स है, तो इसका वैल्यू क्या आता है, पी ही आता है, यानी पी और false is equal to P, Q और फॉल्स इज इक्वल टू Q, तो वही आएगा। तो सेम हम यहां पे क्या लिखेंगे, अगर आपको समझ में आ गया ये चीज, तो हम यहां पे क्या लिखेंगे, ये ये और एफ, मतलब ये पी है समझ लो, ये पूरा पी है, तो पी और एफ क्या रहेगा, पी रहेगा, मतलब ये पूरा ही रहेगा, तो इसके जगह पे यही आएगा, that is negation of P and negation of Q। तो वहां पे हम लोग क्या लिखेंगे, क्या लिखेंगे दोस्तों, negation of P and negation of Q। ये इतना समझा आपको, ये ब्रैकेट और फॉल्स, तो इसका मतलब यही ब्रैकेट आएगा, फिर बीच में क्या है और, तो ये आ जाएगा और, ठीक है। अब फॉल्स और ये वाला ब्रैकेट, तो किसी के साथ भी और होता है फॉल्स, तो यही आता है, तो क्यू एंड पी आ जाएगा, तो यहां पे लिख दो क्यू एंड पी। ये इतना समझा, ये कौन सा लॉ आया, ये लॉ को हम लोग बोलेंगे, इसको यहां पे लिख दो, ये लॉ को हम लोग बोलेंगे दोस्तों आइडेंटिटी लॉ। कौन सा लॉ बोलेंगे, आइडेंटिटी लॉ, आइडेंटिटी लॉ। इतना समझा। अब यहां पे ध्यान दो, नेक्स्ट स्टेप, नेक्स्ट स्टेप थोड़ा क्रिटिकल है। अब यहां पे देखो ये क्यू एंड पी है, ये थोड़ा ना अभी दिखने जैसा दिख रहा है, ये हमारा लेफ्ट हैंड साइड था, हमको आरएचएस के बराबर प्रूफ करना है। तो आरएचएस देखो ये पी एंड क्यू है, यहां पे हमारे पास क्यू एंड पी आ रहा है, तो थोड़ा बहुत तो दिख रहा है ना सेम सेम, मतलब हम नजदीक आ चुके हैं। तो ये क्यू एंड पी को पी एंड क्यू लिख सकता हूं क्या, बिल्कुल लिख सकता हूं। तो इसको एज इट इज लिखो, negation of P and negation of Q लिखा, ये वी को वैसे ही लिखा, लेकिन इसको मैं पी एंड क्यू लिख सकता हूं, ये आगे पीछे किया। और इस चीज को हम लोग एक लॉ बोलते हैं जो कि है दोस्तों कॉम्यूटेटिव लॉ। इस लॉ को हम लोग बोलते हैं कॉम्यूटेटिव लॉ। अगर आपको याद आ रहा होगा तो बहुत सिंपल लगेगा। तो कॉम्यूटेटिव लॉ हो गया ये, ठीक है। अब नेक्स्ट स्टेप में आप देखो हमारा आंसर जो है, हमारा राइट हैंड साइड जो है, इसमें पी एंड क्यू वाला जो है ना, ये वाला इधर है, ये वाला इधर है, तो हम ला सकते हैं। तो ये वाले को इधर ला दो तो पी एंड क्यू हो गया, फिर ये और हो गया, ठीक है, और ये वाला इधर आ जाएगा, that is negation of P and negation of Q हो गया। और ये लॉ को भी सेम हम लोग बोलते हैं कॉम्यूटेटिव लॉ। इसको भी हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों, कॉम्यूटेटिव लॉ बोलते हैं। तो हमने ये लिख दिया, और आप अगर ध्यान से देखोगे तो P and Q, P and Q, V V, negation of P and negation of Q, negation of P and negation Q, जो कि सेम है, तो यानी कि is equal to right hand side. इसका मतलब हम लोग सीधा सीधा बोल सकते हैं कि left hand side is equal to right hand side. इसका मतलब ये हमारा आंसर आ गया और हमने इस चीज को प्रूव करके दिखा दिया। तो हमारा एक फेवरेट डायलॉग है, क्या है, हेंस प्रूव्ड, ये हमने प्रूव करके दिखा दिया है। क्लियर है दोस्तों, समझ में आ गया? तो कितना बड़ा क्वेश्चन था, लेकिन कितना आसानी से हमने प्रूव करके दिखा दिया, ये आप देख पा रहे होंगे। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री का पहला एग्जाम्पल। अब चलते हैं दूसरे एग्जाम्पल की तरफ, देखते हैं और भी कोई टफ एग्जाम्पल है क्या। देखो अब दिखने में हार्ड दिख रहा है, क्या है, इजी है कि हार्ड है पता नहीं। चलो क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले लेफ्ट हैंड साइड ले लेंगे हमारा। लेफ्ट हैंड साइड क्या दिया हुआ है, पी वी क्यू दिया हुआ है एंड दिया है P V negation of Q दिया हुआ है, ठीक है। इसको हम लोग को प्रूव करना है। चलो पहला स्टेप, यहां पे आप देखोगे अगर ध्यान से क्या कर पाऊंगा मैं, थोड़ा सा देखो, कोई भी चीज को देखो, थोड़ा दो तीन सेकंड टाइम लोगे चलेगा। देखो एक मुझे एक चीज समझ में आ रहा है कि यहाँ पे पी वी है, यहाँ पे भी पी वी है, तो मेरा पी और कॉमन आ गया, पी और वी मतलब पी और कॉमन आ गया। अब ब्रैकेट बना दो तो पी और कॉमन निकल गया, तो क्या बचेगा इसके पास, क्यू बचेगा, यहाँ पे एंड बचेगा और यहाँ पे बचेगा निगेशन ऑफ क्यू। और अभी अभी हमने एक चीज पढ़ा कि कोई भी चीज अगर सेम सेम है अपोजिट डायरेक्शन में और बीच में एंड है, यानी Q and negation of Q है, तो इसका मतलब होता है फॉल्स, तो ये हो जाएगा पी और फॉल्स। और अभी अभी एक और चीज हमने पढ़ा, इस चीज को हम लोग क्या बोलेंगे, ये वाले लॉ को हम लोग कहां से क्या बोलेंगे, ये लॉ को हम लोग बोलते हैं कौन सा लॉ, कॉमन निकालने वाला लॉ। तो कॉमन निकालने वाला लॉ कौन सा है, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ।
डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ के वजह से ये स्टेटमेंट आया। ये किसकी वजह से आया? इस चीज को हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों? कॉम्प्लीमेंट लॉ। क्या बोलते हैं दोस्तों? कॉम्प्लीमेंट लॉ। अभी अभी हमने सब पढ़ा ना कि फॉल्स कैसे आया वो, तो ये आया कॉम्प्लीमेंट लॉ के वजह से आया। अब एक और लास्ट चीज है कि पी और फॉल्स, तो पी और फॉल्स तो कोई भी चीज और फॉल्स जब होता है तो वही चीज आता है, यानी इसका वैल्यू पी ही आ जाएगा। और ये क्यों आया, किसके वजह से आया? इस लॉ को हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों? आइडेंटिटी लॉ बोलते हैं, करेक्ट है। इस लॉ को हम लोग बोलते हैं आइडेंटिटी लॉ। और अभी चेक करते हैं कि हमारा राइट हैंड साइड क्या है, तो राइट हैंड साइड पी है, मतलब ये आ रहा है, मतलब ये is equal to right hand side आ रहा है। इसका मतलब हम लोग सीधा सीधा बोल सकते हैं कि left hand side is equal to right hand side, मतलब हमारा हैंड्स प्रूफ लिख दो, खत्म कहानी, हमारा आंसर आ गया। कितनी आसानी से बोलो यार, दिखने में भी छोटा लग रहा था और ये एक्चुअल में छोटा एग्जाम्पल भी है। तो ऐसे क्वेश्चंस भी एग्जाम में पूछे जाते हैं, लोग बस घबराते हैं कि हार्ड है हार्ड है, लेकिन है एक्चुअल में इजी। समझ में आ गया? ये था हमारा सेकंड क्वेश्चन, समझ में आ गया होगा आपको, क्लियर है? तो चलो दोस्तों, फिर ये आज हमारा आखिरी क्वेश्चन था इस पर्टिकुलर एक्सरसाइज का। इसके बाद के जो दो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थ्री का ही बात करूं तो और भी दो एग्जांपल्स है, लेकिन मैं वो आप लोग के लिए छोड़ रहा हूं ताकि यार आप लोग भी थोड़ा प्रैक्टिस कर सको। तो आप लोग के लिए होमवर्क है, जरूर से मुझे कमेंट करके आंसर बताना, मैं आप लोग के कमेंट का वेट करूंगा। और जैसा मैंने आपको आईडी दे दिया मेरा Instagram का, वहां पे मुझे मेंशन कर सकते हो, ठीक है। और लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया हुआ है, तो जरूर से कर लेना। और टेलीग्राम ग्रुप है उसको भी ज्वाइन कर लेना, क्योंकि ये जो भी चीज लिखा रहा हूं ये सबका नोट्स फ्री में पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, तो जाइए ज्वाइन कर लेना। चलो आज के लिए इतना ही, ये वीडियो इतना ही था दोस्तों। उम्मीद करता हूं कि हमारा वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा है प्लीज जरूर से कमेंट करके बताना। वीडियो पसंद आया है, अच्छा लगा है दोस्तों, तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना एंड अपने दोस्तों के साथ जितना हो सके शेयर कर देना। और अगर फर्स्ट टाइम आया हो चैनल पे, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया यार, तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बाजू में बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.